Sowing a system of equation in matrix form यहाँ पर आपको 3 linear equation दे रखी है तो इसको matrix form में हम कैसे लिख सकते हैं? बिल्कुर सिपले दूस्तों इसको लिखा जा सकता है AX ब्राबर B जहाँ पर जो आपका A matrix है वो बनता है XYZ के coefficient से यहाँ पर X का coefficient कितना है? देखिए 1, 2, 4 यानि ऐसे समझे X के coefficient से बना 1st column Y के coefficient से 2nd column Z के coefficient से आपका 3rd column इसको कहते हैं हम coefficient matrix देख लिजीगा Y का coefficient 3 यहाँ पर minus 1 यहाँ आपका 7 यहाँ 7, 4 और minus 10 और जो आपका X है यहाँ पर वो बनता है दोस्तों वेरिबल का एक column matrix वेरिबल को ने यहाँ पर XYZ भी बनता है आपके यह जो constant है equal to जो constant दे रखें उनसे तो क्या है 11, 5, 1 11, 5, 1 तो AX ब्राबर भी यह आपका linear equation का matrix form में लिखना होता है ओके समझा गया होगा thank you channel subscribe करें अगली वीडियो में फिर मिलते हैं